नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग क्रीपिंग एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे। मतलब ऐसे एनिमल्स के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे जो ज़मीन पर रेंग कर चलते हैं। जैसे आज हम लोग जो है सांपों के बारे में, turtles के बारे में, लीजर्ड्स के बारे में, क्रोकोडाइल्स के बारे में, ऐसे एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे जो रेंगते हैं। इन एनिमल्स को कहा जाता है reptiles. Reptiles ऐसे एनिमल हैं जो ज़मीन पर रेंग कर चलते हैं और इन सभी reptiles को class Reptilia में शामिल किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि जो reptiles होते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर क्या होते हैं और कुछ हम ऐसे reptiles के एग्जाम्पल जानेंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे हम लोग ये जानेंगे कि snakes, कौन से snakes पॉइजनस होते हैं, कौन नॉन पॉइजनस होते हैं, कौन सी ऐसी लिजर्ड है या छिपकली है जो उड़ सकती है, ऐसी कौन सी छिपकली है जो जहरीली होती है। तो इन सभी प्रश्नों का आंसर इसी वीडियो में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि ये जो reptiles होते हैं या जो class Reptilia है उसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या हैं, उसके ऐसे लक्षण कौन से हैं जिसकी वजह से इनको जो है पहचाना जा सकता है। तो जो class Reptilia है ये किंगडम एनिमलिया से जुड़ा हुआ है। अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें तो kingdom Animalia, phylum Chordata, sub phylum Vertebrata और क्लास है Reptilia. किंगडम एनिमलिया का मतलब है कि सारा एनिमल किंगडम जो है उसको शामिल किया जाता है एनिमलिया के तहत। कॉर्डेटा में हम लोग पहले से ही जानते हैं कि कॉर्डेटा में ऐसे एनिमल्स को शामिल किया जाता है जिनमें तीन फीचर होते हैं। वो तीन फीचर कौन से हैं कि उनमें जो है नर्व कार्ड होगी, उनमें नोटोकार्ड होगी और उनमें फैरिंजियल गिल स्लिट पाई जाती हैं। तो जो भी कार्डेट्स होते हैं उनके लाइफ साइकिल में ये तीन कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स पाए जाते हैं। तो जितने भी reptiles होते हैं वो सब के सब क्या हैं, कॉर्डेट्स हैं। हम लोग भी जो ह्यूमन बींग्स हैं वो भी कार्डेट्स होते हैं। वर्टिब्रेटा, सब फाइलम वर्टिब्रेटा का मतलब है कि ऐसे एनिमल्स जिनके शरीर में बैकबोन पाई जाती है, जिनके शरीर में वर्टिब्रल कॉलम पाया जाता है। तो reptiles यानी जो अगर हम सांप का ही शरीर देखें तो अगर उसके शरीर में देखेंगे तो बीच में एक रीढ़ की हड्डी होती है, एक वर्टिब्रल कॉलम होता है। इसीलिए उन सबको जो है फाइलम जो है सब फाइलम वर्टिब्रेटा में शामिल किया जाता है। इनका जो क्लास है वो है Reptilia. Reptilia में reptiles को शामिल किया जाता है और reptiles, जैसा कि हमने पहले कहा कि reptiles ऐसे एनिमल्स हैं जो शरीर पर जो आ, शरीर नहीं ज़मीन पर रेंग कर चलते हैं, दीवारों पर रेंग कर चलते हैं। जैसे अगर आप छिपकली को अगर आप लोगों ने देखा है, देखा तो होगा ही, सबके घरों में छिपकलियाँ तो पाई ही जाती हैं। तो छिपकली क्या करती है, रेंग कर चलती है। सांप अगर आप लोगों ने देखा होगा, सांप कैसे करता है, वो भी ज़मीन पे रेंग के चलता है। तो जितने इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं जिन्हें हम reptiles कहते हैं, उनका चलने का तरीका कुछ इसी तरीके से होता है कि ये ज़मीन पर कुछ रेंग कर चलते हैं, क्रीप कर कर चलते हैं। चलिए और चीज़ें जानते हैं। class Reptilia या फिर reptiles जो होता है, इसका मतलब होता है टू क्रीप। क्रीप का मतलब है रेंग कर चलना। तो it traditionally included a diverse group of animals. ये ऐसा क्लास है जिसमें बहुत ही विविधता पाई जाती है, बहुत ही प्रकार के एनिमल्स शामिल किए जाते हैं। कुछ तो ज़मीन पे पाए जाते हैं, कुछ हम लोगों के घरों की दीवारों पे पाई जाती हैं, कुछ वाटर में पाए जाते हैं, कुछ सेमी एक्वेटिक होते हैं। तो इस तरह से जो ये क्लास है, class Reptilia है, इसमें डाइवर्स ग्रुप ऑफ एनिमल्स शामिल किए जाते हैं। अगर हम एग्जांपल्स की बात करें तो इनमें turtles को शामिल किया जाता है, जो कछुआ होता है उसको इसी में शामिल किया जाता है। जितने snakes होते हैं, जितने सांप हैं उनको शामिल किया जाता है। लीजर्ड्स, crocodile, alligator, चाइमंस, छिपकली और कैमेलियन, ये सब के सब किस में शामिल किए जाते हैं? सब के सब को इन्हीं class Reptilia में शामिल किया जाता है। तो ये तो हो गया कि what is a reptile. Reptile क्या होते हैं कि reptile जो क्रीप करके चलने वाले एनिमल्स होते हैं उनको reptiles कहा जाता है। जितने भी मेंबर हैं class Reptilia में उन सबको reptiles कहा जाता है। चलिए और चीज़ें जानते हैं। तो class Reptilia के कुछ फीचर्स के बारे में अगर हम लोग जानें तो हम लोगों ने पहले से कहा कि इसमें क्या-क्या शामिल होते हैं। Turtles, lizards, snake, crocodile, alligator, caimans, tuatara, ये सारे के सारे जो होते हैं reptiles होते हैं। और इसमें अगर हम स्नेक को छोड़ दिया जाए तो जितने भी reptiles होते हैं सब के सब क्या होते हैं, टेट्रापोड होते हैं। टेट्रापोड मतलब, टेट्रा मतलब होता है फोर और पोड मतलब होता है पैर। तो ये सब के सब जो होते हैं चार पैर वाले या चौपाए एनिमल्स होते हैं। यहाँ पे आपको एक लिजर्ड दिख रही है, लिजर्ड में आपको कितने पैर दिख रहे हैं, दो पीछे हैं और दो आगे हैं। तो क्या कितना हो गया, टेट्रापोड, चार पैर। तो जितने भी reptiles होते हैं अगर स्नेक को, सांप को छोड़ दिया जाए तो सब में जो है चार पैर पाए जाते हैं, सबके सब टेट्रापोड होते हैं। तो सांप का पैर कहाँ गया? पहले जो सांप के पूर्वज थे उनमें जो है पैर पाए जाते थे, उनमें भी पैर थे, लेकिन इवोल्यूशन की प्रक्रिया में क्या हुआ कि सांपों ने जो है अपने पैर के यूज को बंद कर दिया, अपने पैर का इस्तेमाल करना छोड़ दिया। और इसका परिणाम ये हुआ कि कुछ हजार साल बाद, कई जनरेशन बाद क्या हुआ कि सांपों में जो पैर थी वो गायब हो गई। तो इस तरह इवोल्यूशन के द्वारा जो होता है सांपों ने जो है अपने परि-, अपने पैर को जो है त्याग दिया। इसको हम लोग जब पढ़ेंगे, जिसे हम लोग इवोल्यूशन के तहत जब हम लोग पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग लैमार्कवाद, डार्विनवाद, इन सब चीज़ों को डिस्कस करेंगे, तो इसमें भी हम लोग ये भी जानेंगे कि कैसे सांपों के जो पैर थे वो कहाँ चले गए, कैसे गायब हो गए। बाकी सभी reptiles में पैर पाए जाते हैं। देन इनके जो रिप्रोडक्शन का तरीका है कि सब के सब reptiles क्या होते हैं, ओविपैरस होते हैं, अर्थात अंडे देने वाले एनिमल्स होते हैं। और इनका जो एग होता है वो थोड़ा सा क्या होता है, लेदरी होता है और एमनियोटिक एग होते हैं। और इस एग के चारों तरफ कैल्शियम कार्बोनेट की एक अच्छी सी खासी स्ट्रॉन्ग जो है सेल पाई जाती है। अगर ये एग है तो एग के चारों तरफ एक जो है कवरिंग पाई जाती है, एक सेल पाया जाता है जो एग को जो है प्रोडक्ट प्रोटेक्ट करता है, उसकी सुरक्षा करता है। अगर आप लोगों ने स्नेक के अंडे को देखा होगा या फिर स्नेक को अगर नहीं देख, देखना चाहते हैं तो छिपकली के अंडे या फिर कछुए के अंडे, तो इनके अंडे को आप लोग देखेंगे कि वाइट कलर के होते हैं। ऊपर जो होती है एक सेल होती है जो थोड़ी सी जैसे मुर्गी का अंडा होता है, सिमिलरली एकदम जो reptiles के अंडे होते हैं वैसे इनके भी अंडे होते हैं। अब अगर इनके हैबिटाट की बात करें कि कहाँ पे पाए जाते हैं, तो लगभग पूरे अर्थ पे जो है इनका जो है राज्य पाया जाता है। सिर्फ एंटार्क्टिका के क्षेत्र में जो होता है ये नहीं पाए जाते हैं, बाकी हर जगह पे जो होता है reptiles लगभग पाए जाते हैं, सभी कंटिनेंट्स में पाए जाते हैं, सभी जगहों पे जो है इनका वासस्थल होता है। फिर ये एक्टोथर्म्स होते हैं। एक्टोथर्म्स का मतलब होता है कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं। इसका मतलब ये है कि इनके शरीर का जो टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट नहीं होता है, बल्कि जो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर होता है वही इनके बॉडी का शरीर का जो तापमान होगा उतना होगा। अगर इन्वायरमेंट का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस है तो इनके बॉडी का शरीर का टेम्परेचर भी लगभग 27 डिग्री सेल्सियस के पास होगा। अगर टेम्परेचर इन्वायरमेंट का घट के 17 डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो इनके शरीर का तापमान भी उसी हिसाब से घट के 17 डिग्री सेल्सियस के आसपास आ जाता है। जैसे हम मनुष्य जो होते हैं, ह्यूमन बींग्स जो होते हैं, वो वार्म ब्लडेड होते हैं, यानी हम लोगों का जो शरीर का जो इंटरनल टेम्परेचर है वो कांस्टेंट होता है, जो सैंतीस डिग्री सेल्सियस है, 37 डिग्री सेल्सियस है, वो कांस्टेंट होता है। इन्वायरमेंट के टेम्परेचर पर हम लोगों के बॉडी के टेम्परेचर पर कोई असर नहीं पड़ता है। लेकिन reptiles चूंकि कोल्ड ब्लडेड होते हैं तो इनका जो इंटरनल टेम्परेचर होता है इनके बॉडी का वो कांस्टेंट नहीं होता है, बल्कि ये डिपेंड करता है कि इन्वायरमेंट का क्या तापमान है, वही तापमान इनके बॉडी का होता है। आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि सांप जो होते हैं या जो छिपकली होती हैं, सर्दी के समय में ये बाहर आ जाती हैं। जब धूप होती है तो धूप लेने के लिए ये अपने बिलों से बाहर आ जाती हैं। ये इसलिए बाहर आती हैं कि धूप से क्या होता है कि इनके शरीर जो होता है वो टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिससे जो है इनके जो है ठंडी लगने की या सर्दी लगने की समस्या इनकी दूर हो जाती है। धूप में आके इसको कहते हैं कि धूप सेकने आए हैं। सांप जो होते हैं का ज़्यादा समय तक जो होता है जब ठंडी के समय में ये बाहर निकलते हैं। और पृथ्वी पर जो है ये लगभग 300 मिलियन ईयर्स एगो जो है जितने reptiles के जो reptiles के पहले पूर्वज थे वो 300 मिलियन ईयर जो है इनकी जो है उत्पत्ति हुई थी, इस अर्थ पे हुई थी। एक मिलियन बराबर होता है 10 लाख के बराबर होता है। तो अब हम और कैरेक्टर्स के बारे में जानते हैं, थोड़ा और चीज़ें जानते हैं। तो क्योंकि ये सब के सब मेन एग बेयरिंग होते हैं, ढेर सारे जो होता है एग देते हैं। पेरेंटल केयर इनमें भी पाया जाता है। हम लोगों ने एम्फीबिया जब पढ़ा था तो उसमें कहा था कि उनमें भी पेरेंटल केयर पाया जाता है। अर्थात पेरेंटल केयर का मतलब यह है कि जो माता पिता होती हैं वो अपने बच्चों की देखभाल करते हैं। तो reptiles भी अपने जो है अंडों का, अपने बच्चों का देखभाल करते हैं, यानी इनमें भी पेरेंटल केयर पाया जाता है। जैसे हम मनुष्य अपने बच्चों का देखभाल करते हैं, अपने बच्चों की केयर करते हैं, उनका प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, वैसे ही reptiles भी अपने बच्चों का जो है केयर करते हैं। देन इनमें लंग्स पाए जाते हैं। इससे पहले क्या जो इवोल्यूशन की प्रक्रिया, पहले कैसे मछली आई, मछली से एम्फीबिया आए, एम्फीबिया से reptiles आए। पहले क्या आया, मछली। मछली जो है जल की रानी थी, यानी जल में रहती थी, वो ज़मीन पे नहीं रह सकती थी क्योंकि उसमें फेफड़ा नहीं था, उसमें लंग्स नहीं था। फिर मछली से विकास होता है एम्फीबियंस का, यानी मेढकों का, जो कि जल और थल दोनों जगहों पे रहते हैं। कुछ समय ये जल में रहते हैं, कुछ समय जो है थल में रहते हैं। फिर नंबर आता है reptiles का। Reptiles ऐसे एनिमल्स होते हैं जो पूरी तरह से जो है ज़मीन पे रह सकते हैं और ये एयर ब्रीदिंग कर सकते हैं। एयर ब्रीदिंग इसलिए कर सकते हैं क्योंकि इनमें लंग्स पाया जाता है। इनमें पानी रहने में ये पानी में जो है ज़्यादा समय तक नहीं रह सकते हैं। इनको जो है सांस लेने के लिए बाहर आना होगा क्योंकि ये एयर ब्रीदिंग करते हैं। देन अगर हम बात करें तो इनमें जो है कई रो पाए जाते हैं आइडेंटिकल टीथ के, यानी इनके दांत जो होते हैं वो लगभग सिमिलर होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं। इनका जो जो त्वचा होती है, जो ऊपर का सरफेस होता है वो ड्राई होता है, स्केली होता है और इम्परविएबल होता है। जो स्किन होती है, जितने भी reptiles होते हैं, अगर हम सांप के स्किन की बात करें या फिर जो लिजर्ड होती है उसकी स्किन की बात करें तो स्किन इनकी जो होती है वो ड्राई होती है, सूखी होती है। साथ ही साथ स्केली होती है, स्केल के समान जैसे मछलियों में स्केल पाए जाते हैं वैसे ही कुछ स्केल जो होता है इनके शरीर में पाए जाते हैं। लेकिन मछलियों का स्केल तो काफ़ी बड़ा और स्पष्ट होता है, लेकिन इनका स्केल जो होता है वो थोड़ा सा छोटा छोटा होता है। मोस्टली जितने reptiles होते हैं वो कार्निवोरस होते हैं। कार्निवोरस का मतलब होता है मांसाहारी, और इनमें से भी इंसेक्टिवोरस ज़्यादा होते हैं, यानी इंसेक्ट को खाने वाले ज़्यादा होते हैं, इंसेक्ट को ज़्यादा खाते हैं। क्लॉज या डिजिट्स इनमें पाए जाते हैं। ये जो दिख रही है, जो इनके पैर होते हैं उनमें क्लॉज या डिजिट्स पाए जाते हैं। तो ये और कुछ कैरेक्टर्स हो गया, थोड़ा और कैरेक्टर्स जानते हैं। सबके सब एक्टोथर्मिक होते हैं। हमने पहले कहा कि cold blooded cold blooded animal होते हैं। इनके शरीर का तापमान जो होता है इन्वायरमेंट के तापमान के बराबर होता है। ड्राई स्किन होती है जो कि स्केल से कवर होती है। मोस्ट Most have two pairs of short legs and clawed feet. जितने भी लगभग होते हैं सब में दो पैर पाए जाते हैं, दो पेयर पैर पाए जाते हैं, दो आगे दो पीछे, और उनमें भी क्लॉड पाई जाती है, यानी जो क्लॉज होती है वो पाए जाते हैं। ओविपैरस होते हैं। इंटरनल फर्टिलाइजेशन पाया जाता है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है कि जो फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होती है वो शरीर के अंदर होती है, बॉडी के अंदर होती है। Eggs have a leathery shell and yolk and lungs to breathe. और इनका जो ल-, जो हार्ट होता है वो तीन या चार चैम्बर का होता है। मछलियों का जो हार्ट होता है उसमें दो चैम्बर थे। फिर एम्फीबियंस आते हैं, एम्फीबियंस में भी दो चैम्बर थे। और फिर आते हैं क्या, फिर आते हैं reptiles, और reptiles में जो है तीन चैम्बर होता है, उनका जो हार्ट होता है उनमें तीन होगा। लेकिन कुछ reptiles ऐसे होते हैं जिनमें चार चैम्बर हार्ट भी पाया जाता है। जैसे क्रोकोडाइल्स का जो हार्ट होता है उसमें चार चैम्बर होते हैं। हम लोगों का जो हार्ट है उसमें भी चार चैम्बर होते हैं। तो ये बात हो गई। फिर हम लोग बात करते हैं, चलिए और आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा कुछ इसमें हम लोगों को जानना नहीं है। हम लोगों ने पहले कहा कि सब के सब ओविपायरस होते हैं, यग देते हैं, और यग जो होता है वो कैल्सिफाइड हो, कैल्सिफाइड सेल से जो होता है वो ढका होता है, लेदरी सेल होता है, और उससे जो है जो बेबी होती है और reptiles का वो बाहर निकलता है। एक्टोथर्मिक होता है, हम लोगों ने पहले कहा कि ये सब के सब कोल्ड ब्लडेड होते हैं और अपना टेम्परेचर जो होता है वो कांस्टेंट नहीं रख पाते हैं। जो टेम्परेचर इन्वायरमेंट का होता है वही टेम्परेचर जो होता है इनके शरीर का होगा। ड्राई स्केली स्किन होती है, वो हम लोग पहले से जान चुके हैं। यहाँ पे आप लोगों को साफ स्केल्स जो है दिख रहे हैं। ये स्नेक है, स्नेक का पूरा शरीर जो होता है स्केल से ढका हुआ था। तो जितने भी reptiles होते हैं सबका शरीर जो होता है वो ड्राई होता है और स्केली स्किन से जो है पूरी तरह से ढका होता है। स्केली स्किन से होने का फ़ायदा क्या होता है कि ये वाटर लॉस को रिड्यूस करता है, यानी शरीर से जो वाटर लॉस होता है उसको स्केली स्किन की वजह से जो होता है वो कम हो जाता है। साथ ही साथ ये प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन, क्योंकि जो स्केल्स होते हैं वो काफ़ी जो है स्ट्रांग होते हैं, इसलिए ये जो होता है बॉडी की सुरक्षा भी करते हैं। देन शेडिंग की बात करते हैं। स्केल्स पाए जाते हैं, जैसे अगर आप लोगों ने स्नेक को या सांप को ध्यान से देखा होगा तो उनका जो ऊपर वाला परत होता है वो कभी-कभी उसको सेड करते हैं, उसको छोड़ देते हैं, जिसे गांव में कहते हैं केंचुल, केंचुल छोड़ना। तो जो snakes जो होते हैं, जो पुराना उनका जो स्किन होता है उसको जो है वो सेड कर देते हैं, उसको गिरा देते हैं। जैसे पत्तियां जो है पेड़ों से गिर के अलग हो जाती हैं, वैसे स्नेक भी अपने शरीर की जो ओल्ड स्किन होती है, जो ओल्ड स्केल होते हैं, उनको गिरा देते हैं और उसकी जगह पे नया स्किन आ जाता है, कुछ इस तरह से।
गांव में जो है अक्सर आपको केंचुल दिख जाएगा, जहाँ पे सांप रहते हो, जिस झाड़ियों में सांप रहते हैं, अगर वहाँ पे अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो इस तरह के जो है ओल्ड स्किन जो होते हैं स्नेक के दिखाई पड़ जाते हैं। ये प्रक्रिया कहलाती है शेडिंग। और शेडिंग क्या है कि जो पुरानी स्किन होती है उसको सांप जो होता है छोड़ देते हैं, उसकी जगह पे नया स्किन आ जाता है। Reptiles के हार्ट के बारे में हम लोगों ने पहले ही जान लिया है कि इनमें जो होता है, जो अधिकांश reptiles होते हैं उनमें तीन चैम्बर होते हैं, लेकिन जो क्रोटा crocodile का हार्ट होता है उसमें चार चैम्बर होते हैं। यहाँ पे आपको crocodile दिख रहा है और ये crocodile का क्या है, हार्ट है, और इसके हार्ट में चार चैम्बर हैं, दो चैम्बर ऊपर हैं और दो चैम्बर नीचे हैं। यही यही संरचना जो होती है हार्ट की हम लोगों के शरीर में भी पाई जाती है। हम लोगों का जो हार्ट है वो भी चार चैम्बर वाला हार्ट होता है, यानी जो हृदय है, जो दिल है, उसमें चार जो होते हैं कमरे पाए जाते हैं। तो क्रोकोडाइल्स में भी चार चैम्बर होते हैं, लेकिन अधिकतर reptiles जो होते हैं उनमें तीन चैम्बर का हार्ट ही पाया जाता है। पेयर्ड लिम्स हमने पहले कहा था कि सब जो है टेट्रापोड होते हैं, दो पैर आगे होती हैं और दो पैर पीछे पाए जाते हैं। इनका प्रयोग जो है, ये जो इनके पैर होते हैं इसका प्रयोग ये स्विमिंग के लिए करते हैं। जैसे जो क्रोकोडाइल्स होते हैं, alligator होते हैं या जो turtles होते हैं, वो अपने जो है पैरों का इस्तेमाल स्विमिंग के लिए करते हैं। कुछ इसका प्रयोग रनिंग के लिए करते हैं, लिजर्ड जो होती है भागने के काम में आती है, कुछ क्लाइंबिंग के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, और ये स्नेक में जो है एब्सेंट होते हैं। तो ये बात हो गई इनके पैरों की। अब हम लोग जो है कुछ ऐसे reptiles के बारे में जानते हैं, एग्जाम्पल जो है जानते हैं, जिनको जो है आप सभी लोग जानते हैं। ये जो है turtles है, टर्टल मतलब कछुआ, और कछुआ और खरगोश के रेस में हमेशा विजेता कौन होता है? turtles ही जीतता है, कछुआ ही जीतता है। कछुआ की खास बात है कि इसके ऊपर जो होता है एक बहुत ही तगड़ा जो है, बहुत ही स्ट्रांग जो है सेल पाया जाता है, कवच पाया जाता है, जिसके अंदर जो होता है कछुआ जो है अपने शरीर को छुपा लेता है। और ये सेल जो होता है इस पे जो है काफ़ी पैटर्न बने होते हैं, जिसकी मदद से इनको पहचाना जा सकता है। तो ये रही कछुए के बाद में। और कछुए जो होते हैं ये क्या होते हैं कि ये जल में रहते हैं, ज़्यादातर समय जो होता है ये जल में रहते हैं, लेकिन बाहर आते हैं। तो कछुए के साथ ही यहाँ पे भी आपको बढ़िया से दिख रहा है कछुआ, और आंखें जो है इसने जो है दिखा रखी है। कछुए की बात करें, कछुए कछुए की बहुत सारी प्रजातियां हैं, जैसे ग्रीन सी टर्टल और ओलाइव रिडले टर्टल। ये सब जो होती हैं प्रवासी कछुए हैं जो भारत के जो है जो उड़ीसा वाला क्षेत्र है। अगर भारत का नक्शा आप लोग देखें, कुछ इस तरह से भारत का नक्शा है, है ना।
तो यहाँ जो उड़ीसा वाला क्षेत्र है, यहाँ पे बहुत सारे प्रवासी कछुए जो होते हैं अंडे देने के लिए आते हैं। इन्हीं में कुछ हैं ओलाइव रिडले और ग्रीन सी टर्टल, ये आते हैं उड़ीसा के तटों पे अंडे देने के लिए आ रहे हैं। लेकिन इस समय जो होता है कछुए की बहुत सारी प्रजातियाँ जो हैं एक्सटिंक्शन के कगार पे हैं, यानी एंडेंजर स्पीसीज में शामिल हो चुकी हैं। अगर उनका जो है प्रोटेक्शन नहीं किया गया, उनका कंजर्वेशन नहीं किया गया, तो आने वाले समय में ये सारे कछुए जो होता है विलुप्त हो जाएंगे। और कछुए की लाइफ भी जो होती है काफ़ी ज़्यादा होती है, काफ़ी समय तक ये जीवित रहते हैं, मनुष्य भी ज़्यादा समय तक ये जीवित रहते हैं। यहाँ पे भी आपको कछुआ दिख रहा है, काफ़ी जो है रफ्तार में जो है आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। शायद ये जो है खरगोश के साथ रेस वाला यही कछुआ है। तो ये रही कछुए की बात। कछुए की खास बात ये है कि कछुए जो होते हैं ये एक निश्चित टेम्परेचर में जो होता है, अगर इनका अंडा रहेगा लगभग जो है, अगर हम ग्रीन सी टर्टल की बात करें तो लगभग 22 डिग्री सेल्सियस से लेके 27 डिग्री सेल्सियस तक अगर कछुआ, ग्रीन सी टर्टल कछुआ जो एक विशेष प्रजाति है कछुए की, अगर वो इस टेम्परेचर पर अपने अंडे देता है तो वो अंडा जो होता है उससे हमेशा फीमेल ही निकलेगी। लेकिन अगर इससे कम होगा टेम्परेचर या 27 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो उस अंडे से मेल निकलेंगे। ठीक है, तो अगर ग्लोबल वार्मिंग ऐसे ही बढ़ता रहा और 27 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर हो गया तो जितने अंडे होंगे सब के सब वहाँ से मेल ही निकलेंगे, फीमेल नहीं निकलेंगी। और अगर फीमेल नहीं निकलेंगी तो फिर आगे जो है प्रजनन कैसे होगा, रिप्रोडक्शन फिर नहीं हो पाएगा और ये स्पीसीज ख़त्म हो जाएंगी। तो ग्लोबल वार्मिंग का अगर इम्पैक्ट पूछा जाए तो आप इसे भी बता सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग से जो होता है कुछ स्पीसीज या कुछ reptiles के जो है प्रजनन पे जो होता है बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ रहा है। तो चलिए और चीज़ें हम देखते हैं। यहाँ पे आप लोगों को कुछ दिख रहा है, इसे कहते हैं उड़ने वाली छिपकली। उड़ने वाली छिपकली, छिपकलियाँ तो उड़ती नहीं हैं, है ना। तो हम लोगों के जो दीवारों पे जो है छिपकली पाई जाती है, लिजर्ड पाई जाती है, वो उड़ती नहीं है, वो चल सकती है, मतलब दीवारों पे किसी भी डायरेक्शन में ऊपर नीचे कहीं पे भी चढ़ सकती है, लेकिन उड़ नहीं सकती है। लेकिन एक ऐसी छिपकली है जो उड़ सकती है, एक ही छिपकली है जिसका नाम है Draco. क्या नाम है? Draco. Draco एक ऐसी छिपकली है जो उड़ने में सक्षम होती है। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ये उड़न छिपकली का उदाहरण है जिसे Draco कहते हैं। असल में जो इनका जो आगे वाला जो पैर होता है और जो पीछे वाला पैर होता है उसमें जो होता है एक स्किन बड़ी सी पाई जाती है और इसी की मदद से जो होता है ये काफ़ी दूर तक उड़ने में सक्षम होते हैं, ग्लाइड करते हैं। तो यहाँ पे भी एक आप दो देख सकते हैं, ये भी Draco है जिसे जो है किसी ने पकड़ के जो है फोटो जो है खींच ली है। चलिए अब इसे बताइए, ये तो कॉमन जो है लिजर्ड है, हमारे घरों की दीवारों पे पाए जाने वाली लिजर्ड है, सामान्य लिजर्ड है। इसके बारे में तो आप सभी जानते हैं। जो चीज़ एक जाननी है कि इनकी जो पूंछ होती है उसमें रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है, यानी एबिलिटी पाई जाती है, जिससे ये अपने टेल को जो होते हैं पुनः जो होता है उगा सकते हैं। अगर किसी वजह से इनकी पूंछ कट जाए, जो लिजर्ड होती हैं अगर उनकी पूंछ कट जाए तो ये फिर से जो होती है अपनी पूंछ को उगाने में सक्षम होते हैं। इसे कहते हैं पावर ऑफ रीजनरेशन, जो इनकी पूंछों में पाया जाता है। तो चलिए, और अब आप लोगों ने लिजर्ड को देखा होगा कि लिजर्ड जो होता है छतों पे भी चलती है, उल्टा लटकी रहती है, सीधा चल जा चढ़ जाती है। तो इसमें क्या होता है कि इनके पैर जो होते हैं वो थोड़ा सा गद्दीदार होते हैं, पैड पाए जाते हैं, जिसकी वजह से जो होता है ये अपने पैर को दीवारों से चिपका लेती हैं। इसी वजह से क्या होता है कि ये दीवारों से गिरती नहीं है। अब एक और छिपकली के बारे में बात करते हैं। अब आप कहेंगे कि सर आप सिर्फ छिपकली ही पढ़ा रहे हैं, है ना? तो छिपकली देख लेते हैं, कुछ ऐसी खास छिपकली है, ये सामान्य छिपकली नहीं है। अगर ऐसी छिपकली अगर आपको कहीं पे भी दिखे तो इनसे दूर रहिए, क्योंकि ये poisonous lizard है। एक ही प्रजाति है लिजर्ड की, छिपकली की, जो कि पॉइजनस होती है, जहरीली होती है। इसका नाम है haloderma. haloderma जो है एक ऐसी छिपकली है जो पॉइजनस होती है, काफ़ी जो है जहरीली छिपकली है। अगर इस तरह की चकत्तेदार छिपकली आपको कहीं पे मिले तो उनसे दूर हो जाइए, क्योंकि haloderma नाम की ये छिपकली काफ़ी पॉइजनस होती है। ये आपको दिख रहा है इस तरह से, अगर काट लेगा तो काफ़ी जो है पॉइजन शरीर में फैल जाएगा। ये गोह है, गोह मतलब बैरेनस इसको कहते हैं, वैरानस है ना, गांव में इसे गोह कहते हैं। बार, बारिश के समय में जो है ये अक्सर बाहर निकलती हैं। ये भी जहरीले होते हैं और छिपकली से जो होता है काफ़ी बड़े होते हैं। छिपकली जैसे ही दिखते हैं, अधिकांश reptiles एक ही तरह के ही दिखते हैं, छिपकली जैसे ही, है ना। तो ये वैरानस, वैरानस है जिसे गांव में गोह कहा जाता है। इसे तो आप सभी जानते हैं ना, फन फैलाए हुए नाग नागिन की कहानी आप सब लोगों ने काफ़ी पढ़ी होगी। तो जितने भी स्नेक होते हैं वो सब के सब reptiles में शामिल किए जाते हैं। और स्नेक की जो खास बातें ये होती हैं कि इनमें जो होते हैं पैर नहीं पाए जाते हैं। पैर जो है इनके पूर्वजों में थे, लेकिन इनके पूर्वजों ने पैर के प्रयोग को छोड़ दिया क्योंकि ये बिलों में रहते थे, झाड़ियों में रहते थे। तो इस दौरान पैर जो होते हैं इनको जो है चलने फिरने में जो होता है बाधा पहुंचाते थे। जब ये बिलों में घुसते थे तो पैर जो है फंस जाते थे। तो इनके पूर्वजों ने कहा कि हटाओ, पैर का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो इस प्रकार हजारों लाखों साल के बाद ये हुआ कि जो नए सांप आए उनमें पैर था ही नहीं। इस तरह जो है इवोल्यूशन की प्रक्रिया में जो है उनका पैर गायब हो गया। इस इवोल्यूशन का जो ये तरीका है इसको कहते हैं लैमार्कवाद या लैमार्किज्म। लैमार्किज्म ये कहता है कि शरीर के जिस अंग का यूज सबसे ज़्यादा होगा वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग और मजबूत होगा, और जिस अंग का इस्तेमाल शरीर में नहीं किया जाएगा वो धीरे-धीरे गायब हो जाएंगी। ठीक है, तो इसे कहते हैं लैमार्किज्म या फिर लैमार्कवाद। इसे हम लोग आने वाले चैप्टरों में जब हम लोग कभी इवोल्यूशन पढ़ेंगे तो उसमें जानेंगे। लैमार्कवाद, डार्विनवाद, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। तो स्नेक में जो होता है पहली चीज़ तो ये है कि ये भी Reptiles ही होते हैं, लेकिन इनमें जो होता है पैर नहीं पाया जाता। दूसरी चीज़ जो है कि इनमें से कुछ स्नेक जो होते हैं पॉइजनस होते हैं और कुछ स्नेक जो होते हैं वो नॉन पॉइजनस होते हैं। सभी स्नेक जहरीले नहीं होते हैं, सभी सांप जहरीले नहीं होते हैं, कुछ सांप ही जहरीले होते हैं, बाकी सांप जितने होते हैं वो नॉन पॉइजनस होते हैं, उनमें कोई जहर नहीं होता है। चलिए, ये सब चीज़ें दिख रही है। ये है कॉमन करेत। कॉमन करेत ये हम लोगों के ये कुछ इंडियन स्पीसीज हैं स्नेक की जो कि पॉइजनस होती हैं। ये है कॉमन करेत। पैटर्न आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, जो स्नेक का जो पैटर्न होता है उसकी मदद से भी स्नेक को पहचाना जाता है कि कौन सा सांप है। दूसरा है रसल वाइपर, इसका शरीर कुछ इस तरह से होता है, काफ़ी जहरीला होता है। ये है सा स्केल्ड वाइपर, ये भी काफ़ी पॉइजनस होता है, जिसको काट लेगा फिर उसको जो है अगर सही समय पर एंटीडोट नहीं मिला, सही समय पर जो है सांप जो एंटीडोट का जो इंजेक्शन होता है वो नहीं मिला तो आदमी की डेथ हो जाती है। ये तो भाई नाग साहब हैं, कोबरा हैं, कॉमन कोबरा हैं, जिसे नाजा नाजा के नाम से जाना जाता है। नाग नागिन इसी को कहते हैं। इनका फन जो होता है, इनका जो आगे वाला जो है हिस्सा होता है वो काफ़ी जो है बड़ा होता है। तो ये सारे के सारे क्या है, ये जहरीले सांप हैं। इन्हें जब भी देखें तो इनसे दूर रहिए, इन्हें छेड़िए मत। और दूसरी चीज़ है कि गांव में जो होता है ऐसा कहा जाता है कि ये जो होते हैं इनकी जो आंखें होती हैं उनमें जो है फ़ोटो कैप्चर करने की क्षमता होती है, है ना। अगर आप लोगों ने जो है इंडियन सिनेमा देखा होगा तो नाग नागिन का बदला तो आप जानते ही हैं, और नागिन डांस तो काफ़ी प्रचलित है, है ना। खासकर जो है अब तो क्रिकेट में भी जो है बांग्लादेश के खिलाड़ी और इंडियन खिलाड़ी जो है जब भी जीतते हैं तो नागिन डांस करते हैं, ठीक है, फन फैला के ऊपर नाचते हैं, और शादी ब्याह में तो भाई चलता ही है। तो नाग नागिन का जो मैं बता रहा हूँ ये कि ऐसी जो है भ्रांति है कि कहा जाता है कि अगर सांप को मारोगे तो, अगर नाग को मारोगे तो नागिन जो है आपसे बदला लेगी। कैसे बदला लेगी कि अगर जब आप मारोगे और उसकी आंख अगर नहीं जो है डैमेज हुई है तो उसमें आपकी इमेज होगी और नागिन उस इमेज से जो है आपको पहचान लेगी और फिर उसका बदला लेती है। ये सब जो है बकवास है। असल में जो होता है, जो सांप होते हैं उनमें उनकी जो आंख होती है वो हमेशा खुली ही होती है, उस पर जो है आईलिड नहीं पाई जाती है, पलकें नहीं होती हैं। तो ये सब पहले की बातें हैं, लोगों को, बच्चों को दूर करने के लिए ऐसा कहा जाता था कि अगर जो है सांपों को जो है छेड़ो मत, तो बदला वदला लेने वाली सा, सारी चीज़ें जो है बकवास हैं और इमेज लेने वाली भी चीज़ें सब बकवास ही हैं। तो इसमें कोई ऐसी सच्चाई नहीं है कि जो ना जो नाग होता है या जो नागिन होती है उसके आइज़ में जो होती है कोई इमेज बनती है। इमेज बन भी जाएगा तो इतना जो है नाग या नागिन जो है समझदार समझदार नहीं होती है कि उस इमेज को देख सके या पढ़ सके। दूसरी चीज़ होती है कि सांपों के बारे में कि सांप जो होते हैं सुनते हैं, सुनने की क्षमता इनमें नहीं होती है क्योंकि इनमें कान तो पाए नहीं जाते हैं। जितने भी स्नेक अगर आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें कान नहीं होते हैं, ईयर नहीं पाए जाते हैं। तो जो बीन बजाई जाती है, जो मदारी वाले या जो सपेरे होते हैं वो बीन बजाते हैं, तो बीन के साउंड से जो होता है सांप मूव नहीं करता है, बल्कि जो वाइब्रेशन होती है उसकी वजह से सांप को जो होता है अनुभव होता है, उसको वो एक्सपीरियंस करता है और उसके इशारों पर फिर वो नाचता है। तो ये कुछ बातें हो गई सांप के बारे में। यहाँ पे भी आपको एक बहुत ही डेंजरस सांप दिख रहा है, ये भी एक सांप है, ये सारे के सारे पॉइजनस हैं। यहाँ पे एक दो मुहा सांप दिख रहा है। अक्सर कहते हैं गांव में जो है मदारी उदारी दिखाने कभी कभी आते हैं तो दो मुहा वाला सांप लेके आते हैं, कहते हैं इसके आगे भी मुंह है और इसके पीछे भी मुंह है। असल में जो होता है ऐसा कुछ कोई सांप नहीं होता जिसके दोनों तरफ मुंह पाए जाएं, एक हिस्सा मुंह वाला होता है, दूसरा पूंछ वाला होता है। तो ये जो सांप होता है जिसको दो मुहा सांप कहते हैं, असल में इसका जो पूंछ होता है ना वो उसका कुछ मुंह की तरह ही दिखता है। दोनों तरफ में आपको समानता दिख रही है, दोनों तरफ लग रहा है कि एक ही जैसा है, दोनों तरफ मुंह ही है। तो इस तरह से जो होता है ये हो जाता है कि कहते हैं कि दो मुँह है, लेकिन असल में उनमें एक ही मुंह होता है, ये वाला मुंह है और ये वाला तेल वाला हिस्सा है। अब हम कुछ ऐसी प्रजातियाँ, स्नेक की प्रजातियों के बारे में बताते हैं जो कि नॉन पॉइजनस होते हैं, जो जिनके काटने से जो होता है जहर तो शरीर में नहीं फैलेगा। ये है पाइथन, क्या है, अजगर है। अजगर जो होता है ये काफ़ी बड़ा होता है, है ना, काफ़ी बड़ा होता है। और ख़ास बात यह है कि ये नॉन पॉइजनस होता है, लेकिन नॉन पॉइजनस होने के बाद भी ये इतना बड़ा होता है कि अगर इस इसको अपना शिकार मिल गया तो उस शिकार को ये पूरा जकड़ लेता है, ऐसे ऐसे उसको चारों तरफ से जो होता है घेर लेगा और फिर इतना कसेगा कि जो है सांस फूलने से जो होती है जो उसका शिकार होगा वो मर जाता है। दूसरी चीज़ होता है कि इनका मुंह जो होता है काफ़ी फैल जाता है और जिसको ये अगर अपने मुंह के अंदर ले लिए तो उसको पूरा निगल जाते हैं, उसको फिर छोड़ते उड़ते नहीं हैं। यहाँ पे भाई साहब जो है कुछ लेके जो है वह है, ये है एनाकोंडा, है ना, कुछ अजगर जैसा या पाइथन जैसा ही एनाकोंडा होता है। एनाकोंडा जो होता है वो अमेजन के जंगलों में काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। फिल्म आप लोगों ने देखा होगा, एनाकोंडा नाम की बहुत सारी फिल्में बनी हैं जिसमें बहुत बड़े-बड़े एनाकोंडा दिखाए गए हैं। हाँ, तो सच में जो है एनाकोंडा जो है काफ़ी बड़े होते हैं, इनका मुंह जो होता है काफ़ी बड़ा होता है और ये अपने शिकार को जो होता है पूरी तरफ से जो होता है अगर घेर लिए, अगर इस तरह से उन्होंने सर्किल बना ली इस तरह से, तो उसका फिर वो छुड़ा पाना लगभग असंभव होता है। और जिसको निगलते हैं, जिस जो अपना शिकार होता है उसको पूरा ये निकलने का प्रयास करते हैं। एक बार खाना खा लेता है एनाकोंडा या अजगर तो कुछ समय तक जो होता है वैसे निठल्ला पड़ा रहता है, क्योंकि उसको फिर भोजन की ज़रूरत कुछ समय तक नहीं होती है। यहाँ पे क्या दिख गया, ये भाई साहब क्या हैं, ये हैं, आप लोगों ने फिल्म देखी है जुरासिक पार्क? जुरासिक पार्क में किसका चीज़ है, उसमें जो है सब डायनासोर दिखाई पड़ते हैं, है ना। तो ये डायनासोर का ये कंकाल आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है। चूँकि डायनासोर जो होता है धरती से पूरी तरह से विलुप्त हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, इसलिए अब इनके कंकाल ही हम लोगों को मिलते हैं। एक समय था जब पृथ्वी पे जुरासिक काल चल रहा था, जुरासिक पीरियड चल रहा था, तो उस समय डायनासोर का राज होता था। बहुत बड़े बड़े विशाल काय डायनासोर जो होता है इस धरती पर पाए जाते थे। और जितने भी डायनासोर हैं वो reptiles हैं। और फिर पृथ्वी पे ऐसा उथल पुथल हुआ, ऐसे परिवर्तन हुए कि सारे डायनासोर जो होता है हमेशा के लिए गायब हो गए। तो डायनासोर जो होता है वो विलुप्त प्रजाति है, अब ये धरती पर नहीं पाई जाती हैं। यहाँ पे भी आपको काफ़ी बड़े डायनासोर दिख रहे हैं। यहाँ पे आपको एक ह्यूमन दिख रहा है और इतना बड़ा जो है ये डायनासोर की एक प्रजाति है। तो आज हम लोगों ने reptiles के बारे में बहुत कुछ जाना, उनके कैरेक्टर्स के बारे में जाना। हमने कुछ ऐसे reptiles के बारे में जाने जो काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं, जिनके बारे में बहुत सारे फैक्ट्स थे जिसे शायद आप लोग जानते हो या ना जानते हो। उन सारी चीज़ों को हम लोगों ने आज इस वीडियो में डिस्कस किया है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।